Hello everyone, welcome back to my channel. तो ये वीडियो सिर्फ आपके डाउट्स, जो भी आपके डाउट्स या क्वेरीज हैं SSB से रिलेटेड, आई होप वो आज क्लियर हो जाएंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ coaching के रिगार्डिंग कि कोचिंग लेना है, चलो मान लो अब एग्ज़ाम क्लियर हो गया, आप कोचिंग लें या खुद से प्रिपेयर करें, तो ये आपके मन में डाउट आ ही रहा होगा फॉर श्योर। तो मैं ना आपको एक एक रियलिटी बताती हूँ कि मैं ना ही पूरे अगेंस्ट हूँ ना पूरे फेवर में हूँ कोचिंग के। मैं आपको बस एक पिक्चर दिखाती हूँ और उसके बाद मतलब एक क्लियर पिक्चर दिखाती हूँ, उसके बाद आप लोग डिसाइड करिए कि आपको ज्वाइन करना है या नहीं करना है। ठीक है, देखिए कोचिंग में आप क्या करेंगे कि टेन टू फिफ्टीन डेज़ के लिए आप बीस पच्चीस हज़ार अपने इन्वेस्ट कर देंगे, ठीक है, जिसमें आपको हर दिन वो एक एक टेस्ट की प्रैक्टिस कराएंगे, दो दिन OIR कराएंगे, एक दिन Ppdt, उसी के साथ टेट ख़त्म कर देंगे, फिर वेट एस आर टी, फिर उसके बाद दो दिन मैक्स टू मैक्स लेक्चरेट करा देंगे, नहीं तो जी डी करा देंगे, दो दिन जी पी कराएंगे, ये सब कराएंगे। और जी टी ओ टास्क में मान लीजिए आपको हाँ एच जी टी, एफ जी टी में ये सब स्ट्रक्चर आ जाएंगे बनाने कि रस्सी को कैसे यूज़ करना है, रोप को, बल्ली, फट्टा, ये सब स्ट्रक्चर कैसे होते हैं, तो आप लोग वहाँ देख सकते हैं। बट आप मुझे बताइए, क्या बीस पच्चीस हज़ार एक मिडिल क्लास, अ, बच्चे के लिए ये सीखने के लिए कि बल्ली फट्टा कैसे यूज़ करें वर्थ इट होगा इतना इन्वेस्ट करना सिर्फ ये जानने के लिए? मुझे तो नहीं लगता। तो देखिए, और जो अभी youtube पर भी अवेलेबल है, आप लोग वहाँ देख सकते हैं, बिल्कुल सेम स्ट्रक्चर तो आपको वैसे भी नहीं मिलने वाले। तो आपको वो, अ, कैसे रोप का यूज़ करना है, और वहाँ ना स्ट्राइक कर ही जाएगा, इतने सारे लोग होंगे और नहीं भी करेगा तो मतलब चलेगा, थोड़ा थोड़ा आप लोग सीख जाओगे, आप थोड़े वीडियोस देख लो, सिर्फ उसके लिए बीस पच्चीस हज़ार इन्वेस्ट करना मतलब बिल्कुल वर्थ इट नहीं है सीरियसली। हाँ, आपको अगर थोड़ा बहुत प्रैक्टिस करनी है ना तो वो मॉक्स इंटरव्यू, अगर आप mock interview दे सकते हैं तो उसके लिए अगर थोड़ा बहुत इन्वेस्ट करना है ना कर लीजिए, सिर्फ mock interview, क्योंकि उससे आपको ना क्वेश्चन मतलब वो आपका PIQ फॉर्म लेंगे और उस पर क्वेश्चन पुटअप करेंगे तो आपको आइडिया लगेगा कि आपसे कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो आपके पास टाइम होगा वो सब प्रिपेयर करने के लिए कि आप कैसे आंसर करें, ठीक है। क्योंकि हो सकता है वो आपकी, जैसे, अ, मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँ ना, तो मैंने बैंगलोर से शिफ्ट किया, ठीक है, तो उन्होंने ना मुझसे, अ, पूछा कि आपने बैंगलोर से शिफ्ट क्यों किया। मैंने ना बहुत जेन्युइनली, मतलब जो मुझे, मैं, मेरा रीज़न था वैलिड, वो मैंने बता दिया। तो कई बार ना आपको सच नहीं बताना होता है, क्योंकि मेरा जो रीज़न था वो फूड को लेके था स्पेशली, कि मुझे उधर का, क्योंकि मैं प्रॉपर नॉर्थ से हूँ और मुझे उधर का ना एकदम फूड पसंद नहीं आ रहा था, मतलब मुझसे डाइजेस्ट भी नहीं होता था और मतलब डेली डेली मुझे ठीक नहीं लगता था। तो मैंने ना उनको ये रीज़न दे दिया बिना सोचे समझे, तो उसका इम्पैक्ट ये हुआ ना, उन्होंने मुझे क्रॉस क्वेश्चन किया कि आपको इतना फूड प्रॉब्लम हो रहा है अभी, तो क्या आपको, आपको क्या लगता है आर्मी अगर आप लोग ज्वाइन करोगे तो आपको आपके मनपसंद का खाना मिलेगा? देन आई वाज लाइक सच नहीं बोलना होता है, ठीक है। तब मैंने काफ़ी कोशिश की कि उसे कवर अप करूँ कि मैं अडेप्ट कर लेती हूँ बस ये ये, बट नहीं, वो आपके इतने छोटे छोटे पॉइंट पकड़ेंगे ना, तो मैं अपनी गलतियाँ इसलिए आपसे शेयर कर रही हूँ कि आप लोग वो सब ना करें, ठीक है। तो हमेशा सच नहीं बोलना होता है, मतलब क्योंकि ऑब्वियसली वो आपका पर्सनैलिटी का अंदाज़ा उसी से लगा लेते हैं, ठीक है। तो ये सब आप mock interview ज़रूर दे सकते हैं, बाकी आपकी पूरी चॉइस आपकी है, क्योंकि मैं ऐसे अगेंस्ट नहीं हूँ, लेकिन वो लोग क्या करते हैं ना, आपको बस बुक प्रोवाइड कर देते हैं कि एक जीडी की होगी, जीडी टॉपिक्स जो कि अपडेटेड भी नहीं होते हैं, बहुत सालों से वही प्रिंटेड होती है उनके पास नोटबुक, नोट नोट्स होते हैं और उसी को वो लोग हर बार दे देते हैं। और एक होगी interview टेक्निक्स जिसमें वो सब ये सब दिखाया होगा कि कैसे बैठना है, तो ये सब तो बहुत जनरल मतलब बेसिक है, ठीक है, ये सब आपको ज़रूरत नहीं है। बाकी एक दो mock interview देख लीजिए, mock interview देना भी ज़रूर, ठीक है, जाने से पहले एक दो mock interview ज़रूर देना और अपने फ्रेंड्स के साथ प्रैक्टिस करो, जीडी, लेक्चरेट, ये सब फ्रेंड्स हो गए, कलीग्स हो गए, जो भी है उन सब के साथ प्रैक्टिस करो, अपनी फैमिली के साथ भी कर सकते हो। देन नेक्स्ट क्वेश्चन वॉज कि कॉन्फ्रेंस में कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखो कॉन्फ्रेंस में ना कुछ भी नहीं होता, वहाँ बस आपको ऐसे एक लास्ट इंटरेक्शन होता है बिफोर रिकमेंडेशन, सिर्फ आपको वो सब लोग देखना चाहते हैं कि कौन कौन, मतलब एक श्योरिटी के लिए आपको बुलाते हैं लास्ट टाइम। बस आपसे बहुत basic question, how was your stay, did you feel comfortable, did you face any problem, या फिर हाउ वाज द फूड। और आपको बुरा उधर कुछ नहीं बोलना है, एकदम अच्छा अच्छा बोलना है, यस सर वेरी गुड, ये वो जो बोलना है अच्छा बोलना, ठीक है। वैसे तो मतलब ऐसे मान लीजिए thirty seconds, one minute, two minutes max to max, इससे ज़्यादा टाइम नहीं होता आपके पास वहाँ कॉन्फ्रेंस में। आपको नेक्स्ट ऐसे बेल बजती है, एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक दो मिनट भी नहीं मिलता आपको प्रॉपरली, ठीक है। मुझसे पूछा गया कि how was your, how was the food here and also आपकी प्रेफरेंस क्या क्या है afcat में, कि आप कौन सी ब्रांच सबसे ऊपर रखते हो, आपके लिए सबसे मतलब अपनी प्रेफरेंस बताओ, मतलब ब्रांचेस की, ठीक है। तो मुझसे ये दोनों क्वेश्चन पूछे गए। हम्म, बाकी आई थिंक आपका, I think I have covered all your doubts. बाकी कुछ लोग बोल रहे थे कि इंग्लिश में बहुत प्रॉब्लम है, तो देखो इंग्लिश में ही सब लोग वहाँ बात करते हैं, मतलब इंग्लिश में इन द सेंस कि जैसे आप लोग जीडी कर रहे हैं या लेक्चरेट है तो आप लोग हिंदी बोल सकते हैं कि नहीं, तो ये इंस्ट्रक्शन वो लोग भी देंगे। तो मैं आपके सामने रिपीट कर रही हूँ कि हाँ आप लोग हिंदी बोल सकते हैं एक दो बार, बट उतना ही जल्दी ट्राई करिए कि आप दोबारा इंग्लिश पर जंप कर सके, ठीक है। बीच बीच में आप जैसे फंबल हो गए तो इट्स ओके, आप लोग हिंदी बोलिए, उसके बाद दोबारा से जितनी जल्दी हो सके आप इंग्लिश पर आ जाइए, ठीक है।
बाकी आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं इंग्लिश की। हाँ, तो एक डाउट और था कि Ppdt में नरेशन कैसे स्टार्ट करें। तो यूजुअली बच्चे जो स्टार्ट करते हैं, मतलब ये कंपल्शन नहीं है कि आपको ऐसे ही करना है, आप ना अपने तरीके से भी कर सकते हो कि okay the my story revolves around this character who is इतने years old and then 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 whatever the story is. Otherwise जो बच्चे करते हैं या फिर मतलब कैंडिडेट्स करते हैं, मतलब मोस्टली मैंने जितना देखा है तो ऐसे स्टार्ट करते हैं, in the picture I perceived three characters and Mohan Sita is my main character who is 25 years old and this story revolves around this this this, ऐसे करके मतलब स्टार्ट करते हैं, ठीक है। Okay guys, so I think I have covered all your doubts, और अगर कोई मैंने मिस कर दिया तो प्लीज़ दोबारा से कमेंट बॉक्स में लिख देना, मैं पूरा ट्राई करूँगी उसको आंसर करने का, या फिर ज़्यादा डाउट होंगे तो मैं दोबारा एक वीडियो बना दूँगी। Okay then, thank you so much. Please अपने फ्रेंड से भी शेयर कर दीजिए ये वीडियो, और आई थिंक उन्हें भी ज़रूरत होगी, और लाइक करना, सपोर्ट करना। Thank you so much, bye bye.